Hello guys, welcome back to my new blog. आज जानते हैं आंवला के पेड़ के बारे में और इसके फ़ायदे। आंवला के पेड़ को एक दिव्य वृक्ष माना जाता है और आंवला यानी फलों को एक दिव्य फल माना जाता है। आंवले के पेड़ की लंबाई 20 से 25 फुट तक होती है और यह एक क्षारीय पौधा होता है। यह एशिया के अलावा यूरोप व अफ्रीका में भी पाया जाता है। इसके फूल घंटे की तरह होते हैं तथा इसके फल छोटे, गूदेदार व स्वाद में कसैले होते हैं। इसके पत्ते इमली के पत्तों की तरह छोटे होते हैं। कच्चा रहने पे आंवला हरा व पकने पर यह पीले रंग का हो जाता है। आंवले का पेड़ घर में लगाना बहुत ही शुभ माना जाता है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार ब्रह्मा जी के आंसुओं से आंवले की उत्पत्ति मानी जाती है। अब जानते हैं आंवले के औषधीय गुण। आंवला विटामिन सी से भरपूर होता है, इसलिए यह हमारी आँखों, बालों व त्वचा के लिए फ़ायदेमंद है। आंवले का जूस पीने से एसिडिटी में भी आराम मिलती है और कब्ज की शिकायत दूर होती है। शरीर में खून की कमी होने पर रोज एक आंवले को खाना चाहिए, यह हमारी रक्त कोशिकाओं को बढ़ाता है। बुखार होने पर आंवले के रस को छौंक कर पीना चाहिए। दांत का दर्द होने पर आंवले के रस में कपूर डालकर दर्द के स्थान पर लगाने से राहत मिलती है। शरीर में गर्मी पड़ जाने पर आंवले के रस का सेवन करना चाहिए। आंवले के मुरब्बे को दूध के साथ सेवन करने पर याददाश्त बढ़ती है। आंवले का पेस्ट बना के चेहरे पर लगाने से दाग धब्बे दूर होते हैं। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। Bye bye.